Hello everybody, welcome to our YouTube channel Legal Prasad. और आज हम property law and easement के बारे में देखने वाले हैं। Property होती क्या है, उसका Meaning क्या है, इंट्रोडक्शन देखेंगे, उसके टाइप्स देखेंगे। तो आज का जो लेक्चर होने वाला है ये बेसिक लेक्चर होगा Property पे। हम आगे ट्रांसफ़र ऑफ Property वगैरह देखने वाले हैं, लेकिन उससे पहले Property क्या होता है, किसे कहा जाता है, क्या-क्या टाइप्स है, ये सब आज हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहले Property ये वर्ड से। तो ये जो Property वर्ड है ये एक लैटिन वर्ड से आया है। अभी ये जो Property है हमारे आजू बाजू में या सराउंडिंग में जो भी दिखाई देता है उसे हम Property कह सकते हैं। उसका डिस्ट्रीब्यूशन या बाइफर्केशन या उसको काइंड्स में या टाइप्स में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। हर एक Property का अलग-अलग टाइप हो सकता है। ये जो Property है ये ह्यूमन सिविलाइजेशन से चला आ रहा है। मतलब जैसे जब से ह्यूमन सिविलाइजेशन डेवलप हुआ है, मान लो जब ह्यूमन सिविलाइजेशन डेवलप हुआ था या ओरिजिन हुआ था, तभी उनके वेपन्स उनका Property थे, उनके जो इक्विपमेंट्स थे वो उनके Property थे। वो अगर कोई खेत खेत में खेती करते हैं, कोई ग्रेन्स वगैरह या अनाज वगैरह उगाते हैं, तो वो जो अनाज है वो उनका Property था। वो अगर कोई पेड़ से कुछ पैसा कमाते या कुछ वैल्यू अर्निंग होता है, तो वो जो पेड़ है या पेड़ से जो कुछ आउटपुट आने वाला है या जो कुछ एंड प्रोडक्ट बनने वाला है, वो जो प्रोडक्ट है वो भी उनका Property कहा जाता था। तो ये जो Property वर्ड है ये बहुत ही डायनामिक है, ये पीरियोडिकली इवॉल्व होता, ये जो Property इसका डेफिनेशन चेंज होता जा रहा है, कुछ कम नहीं हो रहा है लेकिन उसमें ऐड होते जा रहा है। पहले Property मतलब क्या होता था, कोई भी सॉलिड चीज़ अगर है जो हम टच कर सकते हैं, जो हम दिख-, देख सकते हैं, तो जो हम फील कर सकते हैं, तो वो Property हुआ करता था। मान लो कोई भी ज़मीन है या फिर कोई बिल्डिंग है या फिर कोई किसी का मशीनरी है, इक्विपमेंट है, तो ये सब Property में आ जाता है। लेकिन जैसा दिन बीतते गए हैं, जैसे जैसे सालों साल इसमें चेंजेस हुआ है, तो आज अगर हम देखेंगे ब्रांड एक Property हुआ है, trademark होता है, तो ये जो है ये सब इनटेंजिबल थिंग्स है जो हम टच नहीं कर सकते, लेकिन ये एग्जिस्ट में है। कोई शेयर होल्डर है या कोई बॉन्ड परचेस करता है तो वो भी एक प्रकार का Property होता है। तो ये Property का जो डेफिनेशन है ये इवॉल्व होते जा रहा है दिन ब दिन, और जैसे साल बीतते जाएंगे तो ये Property का एग्जिस्टेंस है या Property का जो दायरा है वो बढ़ता चला जाएगा। It will keep on expanding. तो बेसिकली जो Property है उसका मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है कि उसके साथ जो वैल्यू ऐड होता है उससे वो Property का वैल्यू बनता है या उसको वो Property का कैरेक्टरिस्टिक भी डिफाइन होता है। मतलब मान लो कोई भी ज़मीन है तो वो ज़मीन को Property क्यों कहा गया है? क्योंकि उसके साथ कुछ तो मॉनेटरी गेन्स है, या तो उससे रेंट मिलने वाला है, या फिर उसका जब सेल होगा तो उससे कुछ अच्छा प्रॉफिट या अच्छा अमाउंट मिलने वाला है, तो ये वैल्यू उसके साथ एडेड है। ऑर्नामेंट देखो, अगर ऑर्नामेंट को Property कहा गया है तो उसके साथ वैल्यू है, मॉनेटरी भी है और इमोशनल भी है, तो उसके साथ कुछ ना कुछ वैल्यू एडेड है, इसलिए वो Property कहा गया है। जैसे हमने देखा Property क्या हो सकता है, कोई भी लैंड हो सकता है, कोई भी बिल्डिंग हो सकता है, कोई भी डेट हो सकता है, कोई भी बॉन्ड हो सकता है, कोई भी ब्रांड हो सकता है, कोई मशीनरी है, किसी का ऑर्नामेंट्स है, किसी के इक्विपमेंट्स है, किसी के औजार है। अगर खेत है तो उसके जो कुछ प्लॉ है, खेती के औजार वगैरह है, तो वो सब उसके Property हो गए। तो और ये जो Property है ये हमारे लॉ ने हमें एक राइट दिया है कि कोई भी लीगल Property हम हमारे हिसाब से, हमारे तरीके से उसे एंजॉय कर सकते, उसका बेनिफिट ले सकते हैं, और ये हम उसके एब्सोल्यूट ओनर होंगे। मतलब मान लो मेरा कोई भी घर है या मेरी कोई भी जगह है, वो जगह पर मैं घर बिल्ड कर सकता हूँ, वो घर में मैं रह सकता हूँ, या फिर कोई भी कमर्शियल कॉम्प्लेक्स कंस्ट्रक्ट करके वो कॉम्प्लेक्स जो है वो मैं या तो रेंट पे दे सकता हूँ या फिर बेच सकता हूँ। तो उससे जो फ़ायदा होगा, उससे जो मनी आएगा, उससे मुझे फ़ायदा होगा, मुझे प्रॉफिट होगा और उसका मॉनेटरी वैल्यू जो है वो बढ़ता जाएगा। तो ये सब चीज़ें भी Property से रिलेटेड होता है। तो थोड़ा सा डेफिनेशन देख लेते हैं Property का। ये जो Property का डेफिनेशन है तो काफ़ी सारे थिंकर्स ने ये Property को डिफाइन किया है। एक जो थिंकर थे उनका नाम है सालमन। तो इन्होंने क्या कहा है, the term property includes all the legal rights of person. It includes complete ownership of a man on material as well as incorporeal things. मतलब इनका कहना ये है कि Property जो है ये सभी लीगल राइट्स इंक्लूड करता है, वो पर्सन का, वो ओनर का। और Property में क्या-क्या चीज़ें आती है, मटेरियल भी आती है और Incorporeal थिंग्स भी आते हैं। Incorporeal मतलब ये Corporeal और Incorporeal ये दो कैटेगरीज है Property के, वो हम आगे देखने वाले हैं। लेकिन Incorporeal में आपको बता देता हूँ। Incorporeal क्या होता है कि intangible property होता है। जैसा हमने पहले देखा था, कोई भी बॉन्ड है, कोई भी ब्रांड है, कोई trademark है, ओके, तो उस पे कोई भी इंडिविजुअल का हक होता है, उसका राइट है, तो वो उससे कोई छीन नहीं सकता। अगर किसी को वो चाहिए तो उसे उसका मॉनेटरी वैल्यू या जो कुछ है वो पे करना पड़ेगा, तो वो इंडिविजुअल Property हुआ, तो वो इनटेंजिबल आता है, वो Incorporeal में आता है। और एक थिंकर थे जिनका नाम था बेंथम। तो इन्होंने क्या की कहा है, ये the term property includes ownership of material object alone. इनका कहना है कि जो मटेरियल है, एक्चुअल मटेरियल, उसका ओनरशिप है, तो वो अलोन Property कहा जाएगा। इसके अलावा किसी और चीज़ को Property नहीं कहा जाएगा। और एक थे थिंकर जिनका नाम है ऑस्टिन, ये कहते थे कि property denotes the greatest right of enjoyment known to law. मतलब Property ये है, उसे कहा जाता है कि जिसका हम बेनिफिट ले सकते हैं, जो Property लीगल है और उसका हम लीगल तरीके से बेनिफिट ले सकते हैं। तो इस तरह से ये Property डिफाइन किया गया है। अभी हमारा जो लॉ है, हमारे जो एपेक्स कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, उन्होंने भी इसे इंटरप्रेट किया है। एक केस था R C Cooper versus Union of India, 1970 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये इंटरप्रेट किया है कि ये जो Property है ये लीगल रेजिम है, ये लीगल टर्म है। कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया था कि जो Property है वो corporeal as well as incorporeal things include कर लेता है। Corporeal थिंग्स मतलब जैसे मैंने पहले कहा कि ये कैटेगरीज है, Corporeal और Incorporeal property के दो कैटेगरीज हैं। Corporeal क्या होता है? जो Tangible थिंग्स होते हैं, मतलब जिसे हम टच कर सकते हैं, जो एक्चुअल हमें दिखाई भी दे सकते हैं, जिसे हम टच भी कर सकते हैं। तो लैंड हो गया, फर्नीचर हो गया या ऑर्नामेंट हो गया, ये सब आता है Corporeal में। और Incorporeal में क्या आएगा? copyright आएगा, पेटेंट आएगा, जो एग्जिस्ट में है लेकिन उसे हम टच नहीं कर सकते, तो वर्चुअली कहीं तो भी उसका प्रेजेंस है। तो जैसे हमने कहा कि ये जो Property है इसका डेफिनेशन या इसका मीनिंग का जो दायरा है वो एक्सपांड होते जा रहा है। अभी कोर्ट ने Property को इस नज़रिए से देखना शुरू किया है। तो आर्टिकल 21 क्या कहता है? Protection of life and personal liberty, मतलब liberties exist even reference to property owned and possess. मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने ये हमें लिबर्टी दिया है कि जो आपके पास Property है, जिस पर आपका ओनरशिप है, जिस पर आपका पोजेशन है, वो आप आपके हिसाब से एंजॉय कर सकते हैं। या तो उसे रेंट पे दे दो, या फिर उसे बेच दो, या फिर कोई और चीज़ के लिए उसका यूज़ करो। तो ये सब राइट जो है वो इंडिविजुअल को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है। आइए अब हम देखते हैं Kinds of Properties. ये Kinds of Properties क्या होता है? जैसे मैंने पहले भी कहा था, इसके दो कैटेगरीज हैं, एक तो है Corporeal, एक है Incorporeal. अब ये Corporeal क्या है? वो Property जो Tangible है, जो हमें विजिबल है। एग्जाम्पल है, अगर कोई लैंड है या बिल्डिंग है, कोई ऑर्नामेंट है, कोई हाउस है, कोई फर्नीचर है, तो ये Tangible है जिसे हम देख भी सकते हैं, टच भी कर सकते हैं, तो उसका प्रेजेंस है, उसका एग्जिस्ट भी, वो एग्जिस्टेंस में है, तो ये सब Tangible में आएगा। Incorporeal property में क्या आएगा? जो Property Intangible में है, मतलब जिसका एग्जिस्टेंस इनविजिबल है, मतलब कोई भी पेटेंट हो या फिर कोई भी copyright हो या कोई मैं बॉन्ड परचेस करता हूँ, कोई कंपनी का शेयर परचेस करता हूँ, ये इनविजिबल है लेकिन वो एग्जिस्ट में है। तो ये सब चीज़ें इनटेंजिबल है, ये Incorporeal में आता है और ये इंडिविजुअल का प्रॉपर्टी होता है। और वो, वो प्रॉपर्टी मान लो कोई भी शेयर है वो चाहिए तो वो बेच सकता है या फिर कुछ और साल रुक सकता है, तो वो उसका इंडिविजुअल राइट है और वो उसका इंडिविजुअल डिसीजन होगा उसे बेचना है या कंटिन्यू करना है। तो ये सब आता है इंटेंजिबल में। ऑल Corporeal property में इधर भी मूवेबल और मूवेबल इमूवेबल इन नेचर, मतलब कोई भी Corporeal property है जो Tangible है वो मूवेबल भी हो सकता है या इमूवेबल भी हो सकता है। अब मूवेबल में क्या आएगा, अगर कोई भी फर्नीचर है तो वो मूव किया जा सकता है। इमूवेबल है, अगर कोई मेरा लैंड है वो अगर अंडर कंस्ट्रक्शन में है और मैं अगर वहाँ पे कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बिल्ड कर लेता हूँ तो वो मूवेबल नहीं होगा, तो वो इमूवेबल प्रॉपर्टी है। तो ये Corporeal property में आएगा, मूवेबल और इमूवेबल। तो हमारा जो सेक्शन 3 है जनरल क्लॉजेस एक्ट 1897, अब ये जनरल क्लॉजेस एक्ट हम आगे डिटेल में पढ़ने ही वाले हैं, लेकिन ये जनरल क्लॉजेस एक्ट क्या है जिसमें जो जनरल टर्म्स है उनको डिफाइन किया गया है ताकि उनका यूज़ हम और बहुत सारे लॉज में कर सकते हैं। तो सेक्शन 3 क्या कहता है, ये प्रॉपर्टी के बारे में वो बताता है। और एक है सेक्शन 2 क्लॉज 6 ऑफ इंडियन रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908, ये डिफाइन करता है टर्म इमूवेबल प्रॉपर्टी। अब इमूवेबल प्रॉपर्टी में क्या आएगा, लैंड आएगा या कोई भी things attached and embedded to land. मतलब मान लो लैंड तो मेरा प्रॉपर्टी है ही, लेकिन थिंग्स अटैच्ड मतलब अगर मैं उस पर कोई घर कंस्ट्रक्ट कर, करता हूँ या फिर कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करता हूँ या फिर कोई भी कमर्शियल कॉम्प्लेक्स कंस्ट्रक्ट करता हूँ तो वो अटैच्ड हुआ, उस पर मैं डेवलपमेंट कर रहा हूँ, तो वो भी लैंड पे जो कोई चीज़ें मैं कंस्ट्रक्ट करने वाला हूँ वो भी मेरा प्रॉपर्टी होगा, चाहे वो कंक्रीट का कंस्ट्रक्शन हो या फिर कोई वुडन का कंस्ट्रक्शन हो या फिर मैं कोई शेड या गोडाउन कंस्ट्रक्ट कर लेता हूँ, तो वो सब प्रॉपर्टी में इंक्लूड आएगा और वो इमूवेबल प्रॉपर्टी में आएगा। अब इमूवेबल प्रॉपर्टी में क्या चीज़ें आता है, कोई भी corporeal property which is not movable property, मतलब कोई भी Tangible property है, Corporeal property है जो नॉट मूवेबल है। मतलब मान लो फर्नीचर भी आएगा या जो नॉन मूवेबल जो है मतलब जो मूव हो सकता है ऐसे Property जो है वो मूवेबल Property में आएगा। जैसा है फर्नीचर, स्टेशनरी आइटम्स है, ग्रोइंग क्रॉप्स है, ग्रास है। तो जैसे मैंने पहले भी कहा था, अगर कोई भी फार्मर है, वो अगर कोई भी क्रॉप लगाता है, मान लो ग्राउंड ग्राउंड नट्स का उसने क्रॉप लगाया है, तो ग्राउंड नट्स जो आएंगे उसको, जो ग्राउंड नट्स ग्रो होने वाले हैं उसका उसे बेनिफिट मिलने वाला है। तो वो जब निकालेगा, उसको प्रोसेस करेगा, उसे मार्केट में भेजेगा, तो उसका जो आउटपुट आएगा, उसका जो इनकम आएगा, उसको फार्मर को वो अमाउंट का या वो ग्राउंडनट का बेनिफिट मिलने वाला है। तो वो भी Property के कैटेगरी में आ जाता है। तो वो किस में आएगा? मूवेबल Property में आएगा। अभी ये जो कॉन्सेप्ट है इमूवेबल Property, ये बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूट करता है या इसका बहुत ही इम्पोर्टेंस है हमारे इंडियन स्टैट्यूट में। कुछ और टाइप्स हम देख लेते हैं। अगला टाइप क्या है? Public property. अभी public property क्या होगा? कोई भी Property जो गवर्नमेंट ओन करता है, गवर्नमेंट ओन तो करता ही है लेकिन पब्लिक के बेनिफिट के लिए, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई भी गवर्नमेंट Property जो पब्लिक के बेनिफिट के लिए होता है उसे हम public property कहेंगे। अब ये public property में क्या आएगा? पार्क आएंगे, हॉस्पिटल्स आते हैं। मान लो कोई भी गवर्नमेंट का हॉस्पिटल है तो वो कॉमन पब्लिक के लिए मेडिसिन के लिए या हेल्थ इश्यूज़ के लिए ये हॉस्पिटल कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो कॉमन पीपल जो है, कॉमन एवरी ऑल सिटीजन्स जो है वो वहाँ पे जाके उनका इलाज ले सकते हैं। कोई भी पार्क है, कोई भी लोग है, उस पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। कोई भी किसी भी कम्युनिटी के लोग, कोई भी लोग वहाँ पे जाके खेल सकते हैं, बच्चे वहाँ पे खेल सकते हैं। तो ये public property हुआ। तो ये सब चीज़ें जो गवर्नमेंट का Property होता है लेकिन वो पब्लिक के बेनिफिट के लिए होता है, वो आएगा public property. अगला है private property. Private property क्या होगा? जो लीगल Property जो कोई भी इंडिविजुअल पर्सन लीगल तरीके से ओन करता है, वो Property को हम private property कहेंगे। तो ये Property में क्या कौन सी चीज़ें आएंगी? ये रेसिडेंशियल हाउस जहाँ पे वो रहता है वो इसमें इंक्लूड होगा, कोई भी पेटेंट होगा वो इंक्लूड होगा, कोई गुड्स वगैरह है, उनका कोई प्रोडक्शन कंपनी है, प्रोडक्शन हो रहा है, कोई भी प्रोडक्ट्स है, तो वो भी private property में आएगा। अगर किसी प्रोडक्ट का copyright है रजिस्टर्ड तो वो भी private property में आएगा। तो ये सब चीज़ें private property में इंक्लूड हो जाती है। तो ये बहुत ही इजी डिफरेंशिएशन है। public property क्या है? जो गवर्नमेंट ओन्ड है लेकिन पब्लिक के बेनिफिट के लिए है। private property क्या है? वो इंडिविजुअली ओन है, वो डिसाइड वो डिसाइड करेगा ये पब्लिकली करना है या प्राइवेट यूज के लिए रखना है। तो ये उसका इंडिविजुअल डिसीजन होगा कि ये किस तरीके से उसे यूटिलाइज करना है। अगला है रियल प्रॉपर्टी। अभी रियल प्रॉपर्टी अगर हम वर्ड पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में क्या आता है? रियल एस्टेट। तो जो कोई राइट्स है ओवर द लैंड, वो वो किसमें आएगा? रियल प्रॉपर्टी में आएगा। मतलब कोई भी चीज़ अटैच टू लैंड वो आएगा रियल एस्टेट में। मान लो कोई भी लैंड है और एक उसका ओनर जो है उसने ये लैंड के टुकड़े कर दिए हैं और वो फॉर सेल रखा है, तो ये रियल एस्टेट है, ये उसका लैंड है जिस जो लैंड उसने सेल के लिए रखा है। और एक क्या तरीका हो सकता है, मान लो अगर मैं हूँ, मैं एक इंडिविजुअल हूँ, मेरा कुछ लैंड है तो उस पर मैं बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ, तो वो जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ उसमें कमर्शियल कॉम्प्लेक्स होंगे या फिर फ्लैट्स होंगे, रेसिडेंशियल रेसिडेंशियल फ्लैट्स होंगे, तो वो जो है वो सब रियल प्रॉपर्टी में आएगा। Got it? ऐसा नहीं है सिर्फ बिल्डिंग वगैरह होंगे। मान लो अगर कोई भी इंडिविजुअल उसके पास पैसे नहीं है, इसलिए वो क्या करता है, शेड कंस्ट्रक्ट कर लेता है और शॉप जो है वो रेंट पे दे देता है। तो वो जो कंस्ट्रक्शन के लिए उन उसने जो पाइप का कंस्ट्रक्शन है या फिर शेड का कंस्ट्रक्शन है या फिर वुडन का कंस्ट्रक्शन है, तो वो भी जो है रियल प्रॉपर्टी में इंक्लूड होगा। तो ये सब चीज़ें हमें ध्यान में रखना है, भूलना नहीं है। आगे का जो टाइप है वो है personal property. अभी personal property भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कोई भी प्रॉपर्टी Tangible हो या इनटेंजिबल हो, वो personal property में आ सकता है। अभी बेसिकली ये personal property का बेसिक जो क्राइटेरिया है या कैरेक्टरिस्टिक बोल सकते हैं कि उसका पोर्टेबिलिटी ऑफ थिंग, मतलब वो कहीं पे लेके जा सकते हैं। पोर्टेबिलिटी मतलब एक जगह से दूसरी जगह हम उसे कैरी कर सकते हैं। तो ऐसा Tangible में क्या होगा, जो हम टच कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं विदाउट डिस्ट्रक्शन। मतलब मान लो क्लॉथ्स है, मान लो फर्नीचर है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह हम लेके जा सकते हैं, तो ये क्या आएगा, personal property में आएगा। बताओ इनटेंजिबल में क्या आएगा, प्रोप्राइटरी राइट्स आएंगे। जो कोई प्रोप्राइटरी राइट्स है वो सब इनटेंजिबल में आएंगे। मान लो स्टॉक है, बॉन्ड्स है, trademark है, ये सब इनटेंजिबल में आएंगे, क्योंकि बॉन्ड्स जो होते हैं या फिर शेयर जो होते हैं या फिर स्टॉक्स होते हैं वो मैं खरीदता हूँ, वो मैं परचेस करता हूँ और भी मैं कहीं पर भी लेके जा सकता हूँ। मतलब मान लो कोई भी शेयर मैंने खरीदा है या फिर बॉन्ड है तो मैं कहीं से भी वो एक्सेस कर सकता हूँ, तो ये सब Tangible में आएगा। तो ये सब डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज है, डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स है प्रॉपर्टीज़ के।
अगर आपको इस, इसके रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट में मेंशन कीजिए, मैं उसका आंसर ज़रूर दे दूंगा। आई होप ये जो वीडियो है ये आपके लाइफ में या आपके नॉलेज में कुछ वैल्यू ऐड कर रहा है। अगर आपको कोई भी सजेशन है, कोई भी एडवाइस है, आपको अगर लगता है कुछ करेक्शन होना चाहिए तो आप मुझे ये कमेंट में लिख कर भेज सकते हैं। तो आज के लिए हम इतना ही काफ़ी है। आगे हम देखेंगे ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट क्या है और उसके सेक्शंस क्या है, ये सब हम आगे के लेक्चर्स में देखने वाले हैं। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।